जब हमारी एज 25 30 प्लस होने लगती है तो धीरे धीरे हमारी स्किन के अंदर कोलेजन, इलास्टिन, केरोटिन जैसे प्रोटीन बहुत कम होने लगते हैं। इनके कम होने के बाद देखते हैं हम क्या है कि हमारी स्किन बहुत ज़्यादा पतली हो रही है और पतली स्किन में रिंकल्स, फाइन लाइंस बहुत जल्दी दिखने लगती है। इस पतली स्किन को जब हम लोग धूप में लेकर जाते हैं तो यूवी किरणों के टच में आते हैं तो 90% हमारी स्किन चेंज होने लगती है, उसमें बहुत ज़्यादा रिंकल्स आ जाता है, बहुत जल्दी पिगमेंटेशन आ जाता है, बहुत जल्दी फाइन लाइन्स आ जाता है। तो हम लोग ना तो अपनी एज को रोक सकते हैं, ना ही हम धूप में जाना रोक सकते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग एक ऐसा रूटीन फॉलो कर सकते हैं, एक ऐसा एंटी एजिंग रूटीन फॉलो कर सकते हैं जिसको यूज़ करने के बाद स्किन में कोलेजन, इलास्टिन, केरोटिन का प्रोटीन जो था वो और फास्ट तरीके से बनने लगे, हमारे जो एज ऑफ साइंस हैं हम उनको रोक सके। तो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक एंटी एजिंग रूटीन जिसको फॉलो करके आप अपने सारे साइंस को रोक सकते हैं। मैं शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसा रूटीन जिसको हर कोई फॉलो कर सकता है। ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है और आप लोगों के बजट में भी आएगा। तो फर्स्ट इसमें आता है फेस वॉश। यहाँ पर मैं कोई पर्टिकुलर आप लोगों को फेस वॉश नहीं बता रही हूँ, आपको जो भी समझ में आ रहा है आप वो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कोई जेंटल क्लींजर ही यूज़ कीजिए। डेली डेली आप ऐसा कोई भी फेस वॉश यूज़ मत कीजिए जो आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा इरिटेट करता हो या बहुत ज़्यादा ड्राई बनाता हो। इस रूटीन को कोई भी स्किन टाइप हो फॉलो कर सकता है, लेकिन सेंसिटिव स्किन वाले यूज़ करने से पहले थोड़ा सा ट्रायल ले लें। इसमें मैं आप लोगों को कुछ अच्छे मॉइस्चराइज़र बताऊँगी, कुछ अच्छी प्रोडक्ट्स बताऊंगी। तो यहाँ पर फर्स्ट जब हम लोग फेस वॉश करते हैं तो आप लोगों को एक चीज़ ध्यान रखनी है, एटलीस्ट वन मिनट तक आपको अपने पूरे फेस के ऊपर मसाज करना अपने फेस वॉश से, ताकि आपके जितने भी डेड सेल्स हैं वो रिमूव हो सके और आपका फेस अच्छे से क्लीन हो सके। अगर उस पर ऑयल हो या किसी भी तरीके के डेड सेल्स हो तो वो रिमूव हो जाए। फेस को अच्छे से मैंने एक मिनट तक वॉश किया है। यहाँ पर मैं सेटाफिल यूज़ कर रही हूँ मॉर्निंग रूटीन में। नाइट में मैं आप लोगों को कुछ और यूज़ करके बताऊँगी। आप लोगों का जो भी फेस वॉश है आप वो यूज़ करें। लास्ट में अपने फेस को अच्छे से एक बार रब कर लें ताकि अगर कुछ भी ड्राई स्किन होगा तो वो रिमूव हो जाएगा। एक बार फिर से मैंने पानी से अपने फेस को वॉश किया है और वॉश करने के बाद मेरा एक मिनट कंप्लीट हो चुका है। फेस को वॉश करते दो चार एक्ने जो मेरे फेस पे दिख रहे हैं ये मौसम को देखते हुए हो रहे हैं। तो यहाँ पर मैं अपने फेस को सबसे पहले ड्राई करूँगी। ड्राई करने के लिए आपको रगड़ना बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ टैप टैप कर कर ही स्किन को ड्राई करना है, इसके अलावा ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। नेक्स्ट जो हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे वो सीरम यूज़ करते हैं मॉर्निंग रूटीन में। तो मैं यहाँ पर टोनर यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैं नहीं यूज़ करती हूँ। आपके पास जो भी विटामिन सी का सीरम है, जो भी आप कंटिन्यू यूज़ करते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पर दो तीन है, लेकिन मैं मिनिमल इसका ten percent vitamin C use कर रही हूँ। आपके बजट में जो भी आता है, प्लम भी बहुत अच्छा है, मिनिमलिस्ट भी बहुत अच्छा है, दी डर्मा को का भी बहुत अच्छा है। तो आपको जो भी बेटर लगता है वो यूज़ कर सकते हैं। वरना आजकल बजट में एक और आ रहा है गार्नियर का, आप लोग वो भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी मैंने इन दिनों यूज़ किया है तो वो भी अच्छा था। अगर आपकी स्किन को सूट होता है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। एटलीस्ट दो से तीन मिनट आप अपने पूरे फेस पे, गर्दन पे अच्छे से मसाज करें, क्योंकि जो एज ऑफ साइंस होते हैं वो सिर्फ फेस के ऊपर ही नहीं, बहुत जल्दी हमें अपनी नेक के ऊपर भी देखने को मिलते हैं। तो आप लोग अपने फेस के साथ साथ अपनी नेक के ऊपर भी अच्छे से मसाज करें।
फेस वॉश से जब आप फेस वॉश करते हैं तो आप अपनी नेक पे भी थोड़ा सा फेस वॉश यूज़ कर सकते हैं, ताकि आप जो भी प्रोडक्ट अपने फेस के ऊपर यूज़ कर रहे हैं वो अपने नेक के ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको 10 मिनट के लिए अपने फेस पे रहने दूंगी। 10 मिनट के बाद मेरे को बाहर कहीं जाना नहीं, तो मेरे पास इतना टाइम है। जिनके पास टाइम नहीं है वो डायरेक्टली मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर जो मैं मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ वो नॉर्मल नहीं है, वो सेरामाइड बेस्ड मॉइस्चराइजर है। जो सेरामाइड बेस्ड मॉइस्चराइज़र होते हैं ये स्किन के बैरियर को बनाए रखते हैं, स्किन के अंदर हाइड्रेशन को बनाए रखते हैं, ये हमारी जो एज होती है उसको कंट्रोल करके रखते हैं। हम लोग जब धूप में जाते हैं तो ये धूप से हमें प्रोटेक्ट करके रखते हैं, जिससे हमारे एज ऑफ साइंस दिखने लगते हैं। साथ में ऑयली स्किन वाले भी सेरामाइड्स को ईजिली यूज़ कर सकते हैं। हमारे कोलेजन, इलास्टिन प्रोटीन को ये बढ़ाता है, हमारे रिंकल्स, फाइन लाइन्स को रोकने की कोशिश करता है, हमारे पिगमेंटेशन को कंट्रोल करता है। तो यहाँ पर आपको सेरामाइड बेस्ड जो भी आपके बजट में आता है वो मॉइस्चराइजर यूज़ करना चाहिए, वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर sunscreen. Sunscreen S P F thirty या फिफ्टी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोगों का बहुत ज़्यादा धूप में आना जाना नहीं है तो आप एस पी एफ थर्टी भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप लोगों को ध्यान रखना, जो भी आप सनस्क्रीन यूज़ कर रहे हैं वो आपकी स्किन के टाइप का होना चाहिए और आपको टॉलरेट भी होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे सनस्क्रीन ऐसे होते हैं जो कि हम ड्राई स्किन में अगर ऑयली यूज़ कर लेते हैं या ऑयली स्किन में अगर ड्राई यूज़ कर लेते हैं तो हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा ऑयली या ड्राई बना सकता है। तो आपके स्किन का जो भी टाइप है आप उसके अकॉर्डिंग सनस्क्रीन यूज़ करें। तो ये मेरा मॉर्निंग रूटीन डन हो चुका है। यहाँ पर मैंने लिप बाम लगाया है, अगर आपके पास एस पी एफ है, बाहर जा रहे हैं तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गया मेरा रूटीन। एक बहुत ईजी रूटीन था जिसमें फेस वॉश, मॉइस्चराइज़र, एक इस, एक जो सीरम होता है वो सनस्क्रीन था। नेक्स्ट ये मेरा नाइट रूटीन है। यहाँ पर मेरे फेस पे मेकअप नहीं है। अगर आपके फेस पे मेकअप है तो आप कोशिश कीजिए अपनी स्किन को डबल क्लिनजिंग करने का, क्योंकि एक बार फेस वॉश करने से मेकअप रिमूव नहीं होता है, तो प्रोडक्ट के साथ वो स्किन के अंदर चलता रहता है। तो सेटाफिल से भी अगर आपके पास है तो आप लोग चाहें तो पहले मेकअप रिमूव करके नेक्स्ट जो भी आपका फेस वॉश है माइल्ड वो यूज़ कर सकते हैं। मेरे फेस पे मेकअप नहीं है। यहाँ पर मैं हिमालय का नीम वाला फेस वॉश यूज़ कर रही हूँ। मैं नहीं यूज़ करती हूँ। मैं आप लोगों को ये इसलिए बता रही हूँ कि जिन लोगों का जो भी नॉर्मल फेस वॉश है वो यूज़ कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप लोग कोई कॉस्टली फेस वॉश यूज़ करें इसके लिए, क्योंकि यहाँ पर फेस वॉश का सिर्फ इतना सा रोल है कि वो आपकी स्किन को क्लीन करेगा। अगर आपकी स्किन में कोई भी ऑयल बन रहा है, डेड सेल्स बन रहा है, वो उसको रिमूव करेगा। आपकी स्किन से ऑयल, दिन भर का जो भी डर्ट पोल्यूशन है उसको रिमूव करेगा। उसके बाद ही जो नेक्स्ट स्टेप आता है वो मॉइस्चराइज़र का या जो भी हम लोग नाइट क्रीम यूज़ कर रहे हैं उसका आएगा। तो यहाँ पर नाइट टाइम में भी पहले आप लोग अपने जो भी क्लिनजिंग बाम है जो भी है उससे मेकअप रिमूव करें, उसके बाद फेस को वॉश करें, एक मिनट तक अपने फेस के ऊपर मसाज करें, नोज़ पे, लिप्स पे, जो भी आपका है सारा उसको मसाज करने के बाद आप अपने फेस को वापस से पानी से अच्छे से वॉश कर लें। वॉश करते टाइम आप लोग ये ध्यान रखें कि नाइट टाइम में आप लोगों को गुनगुना या गर्म पानी यूज़ नहीं करना है, आपको ठंडा पानी यूज़ करना है। एज ऑफ साइंस को कंट्रोल करने के लिए आइस हुआ, ठंडा पानी हुआ, इन सब का बहुत अच्छा रोल होता है। तो आप लोग इस कंडीशन में ठंडा पानी, चिल्ड पानी अपने फेस के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने भी ठंडा पानी ही अपने चेहरे के ऊपर यूज़ किया है। मेरे अभी स्किन के अंदर एज ऑफ साइन नहीं है, लेकिन ये रूटीन बनाने के लिए मैंने एक ही टाइम पे दोनों चीज़ फॉलो करके आप लोगों को बताई है। यहाँ पर ये एक्ने मैंने आपको मॉर्निंग टाइम भी बताए थे। अगर आपकी स्किन में ऑयली स्किन है या फिर अगर आपको एक्ने बन रहे हैं तो हम जो नेक्स्ट यहाँ पर ट्रीटमेंट लेने वाले हैं तो यहाँ पर हम लोग रेटिनॉल का यूज़ करेंगे अपने एज ऑफ साइन के लिए। रेटिनॉल के बहुत सारे पॉइंट्स मैंने आप लोग को बताए, इस पर मैंने डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस भी बनाए हैं कि रेटिनॉल स्किन के अंदर कोलेजन को बूस्ट करता है, इलास्टिन को बूस्ट करता है, आपका जो कोलेजन है उसकी पावर को बढ़ाता है, आपकी नई स्किन लेकर आता है, आपके डेड सेल्स को रिमूव करता है। तो अगर इस इस, इस कंडीशन में आपकी स्किन में ऊपर एक्ने भी बन रहे हैं, एक्ने स्कार्स हैं, किसी भी तरीके के मार्क्स हैं, और अगर आप लोग रेटिनॉल बेस्ड क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, ट्रेटिनॉइन क्रीम यूज़ कर सकते हैं, नाइट क्रीम्स जो आती हैं, मैंने यहाँ पर दी मॉम्स को की यूज़ की है जिसमें बाकुची है और ये ऑल्टरनेटिव है रेटिनॉल का। अगर आप लोग चाहें तो इसकी जगह कोई और नाइट क्रीम यूज़ कर सकते हैं जिसमें रेटिनॉल 0.1% हो, 0.2% हो। सीरम यूज़ कर सकते हैं, जो कि मैं मिनिमलिस्ट की रेटिनॉल सीरम यूज़ कर रही हूँ, आप ये यूज़ कर सकते हैं। किसी और ब्रांड में है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। जिन लोगों को ये यूज़ नहीं करना वो लोग चाहें तो यहाँ पर ट्रेटिनॉल 0.25 भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है, तो जिनकी स्किन टॉलरेट नहीं कर पाती है वो लोग पहले सेरामाइड बेस्ड मॉइस्चराइज़र लगाएं, उसके बाद अप्लाई करें। तो यहाँ पर मैं रेटिनॉल का जो सीरम था उसको मैंने नेक पे भी अप्लाई किया है, मैंने चिक्स पे भी अप्लाई किया है, और इससे मैं एटलीस्ट 2 से 3 मिनट तक अपने पूरे फेस के ऊपर मसाज करूँगी। अगर आप लोग नाइट क्रीम यूज़ कर रहे हैं तो आप उससे मसाज करें। नाइट क्रीम के बाद अगर आप लोग चाहें तो आप लोग अवॉइड कर सकते हैं मॉइस्चराइज़र। अगर आपकी क्रीम, आपकी जो नाइट क्रीम है उसको अच्छा सा मतलब वो हाइड्रेट कर रही है स्किन को, लेकिन अगर आपकी स्किन अगर को ड्राई बना रहा है कोई भी जो भी आप नाइट क्रीम यूज़ कर रहे हैं, तो फिर आप लोग एक मॉइस्चराइज़र अच्छा सा ज़रूर यूज़ करें। नाइट क्रीम और मॉइस्चराइज़र दोनों के अलग अलग काम है आपकी स्किन के ऊपर। तो यहाँ पर मैं 10 मिनट के लिए जो रेटिनॉल का सीरम है उसको अपने फेस के ऊपर रहने दूंगी। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ सेरामाइड मॉइस्चराइज़र, जो कि मैंने अपने मॉर्निंग रूटीन में ऐड किया था। नाइट में मैं वही यूज़ करूँगी। और आपको मैंने सेरामाइड के बेनिफिट बताए हैं कि इसके सभी स्किन टाइप्स के ऊपर बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। ये आपकी स्किन बैरियर को बढ़ाता है, आपकी स्किन में हाइड्रेट बनाए रखता है। आप जो पूरा दिन यूज़ करते हो ये रेटिनॉल यूज़ करने के बाद पूरा दिन जब धूप में रहते हो तो जो धूप की किरणें आपकी स्किन के ऊपर लगती है उससे प्रोटेक्ट करके आपकी स्किन को रखता है। तो अपने नेक पे और अपने चिक्स पे अच्छे से आप एटलीस्ट 2 से 3 मिनट पूरे फेस के ऊपर मसाज करें, क्योंकि आपके एज ऑफ जो साइंस होते हैं रिंकल्स फाइन लाइंस को कंट्रोल करने के लिए मसाज का भी एक बहुत अच्छा रोल होता है। इससे हमारी स्किन का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है। तो यहाँ पर मैं मॉइस्चराइजर से, सीरम से अपने पूरे फेस के ऊपर मसाज करती हूँ। ये रूटीन फॉलो करने के लिए नाइट में आपको 10 से 15 मिनट लगेंगे, जो कि आप बिल्कुल अपनी स्किन को दें। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा और आपको लगता है वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल था, आप लोगों को पसंद आया है, इन्फॉर्मेटिव था। मैं इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियोस लेकर आती रहूँगी। ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके जाना। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। एक्ने एक्ने स्कार से रिलेटेड वीडियोस मैं अपने चैनल के ऊपर अपलोड करती रहती हूँ। अगर आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग जाकर वॉच कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर दूंगी। मेरा इंस्टाग्राम I D है न्यू राशि 123 के नाम से, अगर आप लोग मुझे चाहें तो वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.